कि अच्छय तो डी année आज ना यह टूइस्ट की माणरा हमारी ट्राशफफ़ॉम में जाकर यह जो मारी कमान है किदर गई ऐए तो इसे कमांद को यूजब करते वह और फ्लॉ लॉंग कर पो यूजब करते वह आज में سं mort करेंगे बहुत ही असांट और बहुत ही इसी तरीके से ठीके तो उसके लिए सबसे बदेशा है चाहिए कर दिया है इसको प्ले करने के बाद इसकी हमने लेंट निकाल ली विदूल बैद्ध इसको गोल है, लेकिन जाए है लेकिन जाए है। इसको हम जाएड़ सी बास को डौटो में डिवाइड करके कि इसको जब लंबा करेंगे यान्य कि इसकी लैंथ निकालेंगे, तो जितनी ये गुलाई में लैंथ आई की इसको खोलने के बाद लैंथ उससे जादा हो करने के लिए हम क्या करेंगे करफ पर क्लिक करेंगे ठीक है और यहां से मईयर में जाएंगे यह मज़र और यह लिखा ओवा लैंध इसपर क्लिक करेंगे जैसी मैंने इस पर क्लिक किया तो उसने मुझे बताया भाई 56 अशारिया साथ सो पचास मिलीमीटर सब्सक्राइब तो यहां पर कर्प में जा के सिंगल लेता हूं और यहां से लिखता हूं करना है यहां पर इड़े के करना है यहां पर W याग से बना लिए याऄ से सैंटर बना लिए वना लिन है दुए नहीं सुरी यहां ip ran एंटर 2.5 एंटर यह आगे मेरे पास ठीक है अब मैं क्या करता हूं इसके सेंटर में एक लाइन लेता हूं यहां पर ऐसे और एक यहां पर ऐसे इन दोनों को स्लेक्ट किया उसके बाद यह है मूव की कमान इस पर क्लिक किया इसका मिड़ पॉइंट पकड़ा और यहां पर ल यहां से इसको लेके इस वाजिद कर्व को लेके सर्फेस में जाते हैं स्लेक्ट करके यह एक्स्टूड और इस पर क्लिक करते हैं इसको स्ट्रेट करते हैं यह स्ट्रेट हमने किया यहां तक ठीक है यहां तक स्ट्रेट किया इसको और इसको मैंने प्लास्टिक व्यू लिय जी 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 बिल्कुल है अच्छा तो अब यह देखें अब सर्फेस को हमने स्लेक्ट किया ठीक है अब यहां से ट्रांस्फॉर्म में गए सेकंड विंडो में आए यह ट्विस्ट की कमार्ट इसको क्लिक किया एक पॉइंट यह मीड में रखा दूसरा पॉइंट हमने यहां पर रखा उसके बाद साइड वियू में गए शिफ्ट दबाया और उसके बाद लेफ्ट क्लिक दबाया और इसको ऐसे ट्विस्ट कर दिया ठीक है अब मैं तो ट्विस्ट घुमा रहा हूँ ना अब आपकी मर्जी है यहां पर आप एंगल भी लिख सकते हैं जो आप 24 से टूिस्ट कमा पकड़ता हो एक प्वाइंट यहां पर रखता हूं दूसरा पॉंट में यहां पर ठीक है उसके बादा हमें कर दा इक कर चांड़ी कर्फोह सीधा करता ओं कि अभा हमने क्या करना है अभने यह देखेंए पहली टारी इसके आंठेकर अपने जत énormément करना हुआ हुआ होग आपका बेस कर आपका बेस करब कौन से code यसके ऊपर आपने यहref बनाया है वह हमारा यह red वाला curve है जो इसके अंदर मुझूद है ठीक है यह वाला अब मैं इस पर click करता हूँ जैसी मैंने इस पर click किया अब वो मुझसे पूछ रहा है target curve भाई वो curve बताओ हाँ जिसके ओपर हमने इसको apply करने को वह वाला curve का है वो हमारा इधर है यह वाला तो मैं इसके ओपर click करूँगा जैसी मैंने इस पर click किया तो यह देख यह यहां से हमारी इसके ओपर यहां पर easily आ चुकी है ठीक है अब मैं अगर control Z करता हूँ इस दफ़ा यहां से rhino history खोलता हूँ और उसके बाद दुबारा सिर्फ law long curve यह surface राइड क्लिक यहां से red वाला बेस कर उसके बाद यह target कर तो यह देखिए यहां पर मेरा आ गया अब मैं अगर इसको यहां लेके जाओंगा तो यह मेरा curve यहां पर आजाएगा ठीक है अब मैं अगर इसको कोई भी point देखे जैसे मैं इसको point देता हूं ठीक है इसको यहां से मैंने यह वाले point दे दिये ठीक है यहां से उपर उठा दिये यहां से भी इसकी लेंद बढ़ गई ठीक है यह देखें इसको अगर मैं इधर करूंगा तो यह देखें इधर की तरफ आये गई गई देखें है मैं right click करता हूं फिर ctrl z अब अगर मैं इसके आप कर्व लगाता हूं कोई भी काम बना सकते हैं आपके इसके काम बनाना है आपने पर आपने तो प्लो लॉग उससे बनाना है और स्मार्ट वलो से जो काम बनाएंगे न यहां पर आटमेटिक यहां पर होता चला जाएगा ठ यहां पर चुका है अब दोबारा से करता हूं इसको डूब्लिकेट लेता हूं इसके यहां से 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 यहां डूब्लिक लिए उसके बार राइड किलिक किया और यहां से गया पाइप में यहां से यहां से यहां पर क्लिक क करता हूं डिलीट और यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से यहां तक इस सर्फेस प्लिक किया एफ दबाया जैमान सर्फेस उसके बाद यहां पर गए और E दबाया E से हमाया स्टोन का साइज बढ़ा होगा यह मैंने E दबाया और एक यहां पर स्टोन लगाया एक स्टोन मैंने यहां पर लगा दिया ठीक है उसके बाद एक स्टोन स्टैटिंग मैंने यहां पर कर दी उसके बाद एक स्टोन मैंने यहां पर लगाया फिर एक स्टोन मैंने यहां पर लगाया उसके बाद एक स्टोन मैंने यहां पर लगाया तो यह देखे हैं मारी यह स्टोन सैटिंग हो गई यहां पर अब आपने यहां पर कटर लगाने ठीक है cutter कैसे लगाने वो तो आपको पता ही है उसके बाद दोबारे surface पर click किया फिर right click किया तो में बस stone यहाँ पर आ गए फिर अगला stone मैंने यहाँ पर लगाया फिर एक stone मैंने यहाँ पर लगाया फिर उसके बाद एक stone मैंने यहाँ पर लगाया और उसके बार एक स्टोन मैनने यहाँ पर लगाया तेंगे यह सोन मेरे यहाँ पर लगए समझाएगे अचrial, प्यास भी बात? यह स्टोन मैनने यहाँ पर easily लगा लिए तेंगे है, अब आप इसके अंदर कोई भी अफनी मरजीय आ काम करना चाहिए वह easily कर सकते हैं जैसे कि मैं यह stone पकड़ता हूं इनको करता हूं group यह rotate पकड़ता हूं f4 दबाता हूं यहां से rotate copy shift दबाया और इसको मैं stone को यहां ले आया ठीक है अभी देखे मेरे stone कितने easily यहां पर लग चुके है यह देखे तो देखा आपने यह stone जो हमने कैसे rotate copy करके यहां पर easily लगाएं अपने ठीक है यह समझाएं आपको मेरी बात ठीक है तो अब इसी तरह से आप यहां twist के ओपर कोई भी काम बना सकते हैं जरूर नहीं मैंने जैसे rectangle बनाया यह बताया आपको तो twist के ओपर कोई भी काम बना सकते हैं जैसे कि यहां पर कोई बना सकते हैं या कोई बीचीज आप easily इसके ओपर यहां पर कर सकते हैं ठीक है तो आज ही क्लास मैंने आपको यही बताना था कि किस तरह से हम इस ट्विस्ट वाइर को यानि कि की कमाड और फ्लॉव लॉंग कर्फ को यूज करते हुए किस तरह से हम एक रिंग और रिंग के लावा जो चाह मर्जी चीज हम आईजिली बना सकते हैं को इतना इसमें इसमें ठीक है यही मैंने आज आज आपको बताना था और आपको मैंने यह चीज़ सिखानी तो इसको कैसे किया जाता है नीचे की तरह देखे हैं आप यह बैंड कैसे बल दिया हुए इसके अंदर तो इस तरह से किसी भी किसम की आप कोई कड़ा हो चूड़ी हो यहां तक को करकी प्रैक्टिस करें और इसके इलावा जो मैंने बनाया ना इसको छोड़के इसके लावा अपनी तरफ से आपने मुझे को दो चार चीज़े बना कर दिखानी है ठीक है चले है ठीक है इसकी आप प्रैक्टिस आप इसकी प्रैक्टिस करें ज्यादा से ज्यादा जितनी ह हो सके मैंने तो यहां वायर लगाई है आप यहां भे रवे भी लगा सकते हैं यहां वाटवां भी लगा सकते हैं यहां भी लगा सकते हैं ठीक है और यहां दे मैंने चौरस बनाया आप यहां बे कोई भी शेप बना सकते हैं सरू की शेप बना सकते हैं गोल बना सकते हैं जो आपको एजी लगे ठीक है वैस भी तो ठीक है आप इसकी अलागा नाब लेगे प्रैक्टिस करें और फिर मुझे उसके बाद दिखाईएगा ठीक है वैस भी चैने ठीक है वैस भी ओके ओके अलाफेज